Hello friends, welcome back to my channel B S C nursing all subject. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग GNM first year के मॉडल क्वेश्चंस की बात करेंगे, जो क्वेश्चंस है फंडामेंटल्स ऑफ नर्सिंग। तो फंडामेंटल्स ऑफ नर्सिंग की मॉडल क्वेश्चंस की बात करेंगे जो आप लोग के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और फ्रेंड्स, इसमें जितने भी आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं ये सारे क्वेश्चंस आप लोग के एग्जाम के व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और आपके एग्जाम में भी इसी तरह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। So friends, one by one करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं, जिसमें आपका फर्स्ट है डिफाइन हॉस्पिटल। आपको हॉस्पिटल को डिफाइन करना है और उसका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह क्लियरिफाई हॉस्पिटल। दोनों क्वेश्चन सेम ही है, जिसमें आपको हॉस्पिटल के डेफिनेशन लिखने हैं। नेक्स्ट आपका describe the functions of hospital, hospital के फंक्शन को डिस्क्राइब करने हैं। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट और में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो है डिफाइन बर्न, बर्न को डिफाइन करना है। और उसके बाद नेक्स्ट है what is the what is Wallace rule of nine. Wallace rule of nine, जब बॉडी बर्न हो जाता है तो बॉडी के टोटल परसेंटेज एरिया को काउंट करना पड़ता है, तो वो वैलेस रूल ऑफ नाइन का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है how will you manage and treat a burn patient. आप जले हुए पेशेंट को कैसे ट्रीट करेंगे, कैसे उनके साथ मैनेज करेंगे, उन्हें उन्हें लिखना है अच्छे से। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेकेंड में पूछा है डिफाइन फीवर, फीवर क्या है उसे डिफाइन करना है। नेक्स्ट है enlist the type of fever, fever के टाइप को लिखना है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर सी में कह रहा है कि जो पेशेंट है वो फीवर से सफ़र कर रहे हैं तो उस पेशेंट के साथ आप कैसे ट्रीट करेंगे, आप वो लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका और में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वह है क्लियरिफाई हीमोराइज, तो आप हीमोराइज को डिफाइन करना है। उसके बाद आपको इसमें नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर बी, जिसमें आपको इसके क्लिनिकल फीचर्स लिखने हैं। नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन नंबर सी, जिसमें आपको कह रहा है differentiate between differentiate between hematemesis and hematemesis and haemoptysis, haemoptysis के बीच डिफरेंस लिखने हैं। नेक्स्ट है आपका question number three. Question number three में आपको शॉर्ट नोट्स बोल रहा है लिखने के लिए, जिसमें आपको फाइव क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिसमें फर्स्ट आपका ethics of nursing, ethics of nursing में नर्सिंग के आचार और विचार को लिखें। नेक्स्ट है रिकॉर्ड, थर्ड है mental health person, barrier nursing and cross infection. ये फाइव क्वेश्चंस आपको शॉर्ट नोट्स में पूछे गए हैं। उसके बाद जो आपको क्वेश्चन नंबर फोर में पूछे गए हैं वो क्वेश्चंस आपको ट्रू एंड फॉल्स। उसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको फिल इन the blanks पूछे गए हैं। इस तरह आपके एग्जाम में भी आपको पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है question number four. Question number four में आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन नंबर फोर में जो है आपको कुछ सिचुएशन दिया गया है, आप नर्स है तो आपको कुछ सिचुएशन दिया गया है, आप उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेंगे आप उसके बारे में अच्छे से लिखें, जिसमें आपके फाइव क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जिसमें फर्स्ट है जिसमें आपको फर्स्ट क्वेश्चन है a person drowned in river, एक व्यक्ति है जो कि नदी में जो कि नदी में डूब गया है, तो वो पेशेंट आपके पास आया है तो आप उस पेशेंट को कैसे ट्रीट करेंगे, तो आप उसके बारे में अच्छे से लिखें। अब नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो है ए लेडी एस्फिक्सिएटेड, एक लेडी है जो कि एस्फिक्सिएटेड मतलब होता है एक तरह का एक सफोकेट सफोकेशन होता है, मतलब गला घोटना होता है। तो इस टाइप के पेशेंट आपके पास पहुंचे हैं तो आप इस पेशेंट को कैसे हैंडल करेंगे, कैसे मैनेज करेंगे। और फ्रेंड्स अब जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें आपको कह रहा है डायबिटिक हैविंग हाइपोग्लाइकीमिया। तो एक एक पेशेंट है जो कि हाइपोग्लाइकीमिया है, उसे हाइपोग्लाइकीमिया है, तो आप उस पेशेंट को कैसे हैंडल करेंगे। ए अनकॉन्शियस इंडिविजुअल, एक बेहोश व्यक्ति है, तो आप उसके साथ आप कैसे ट्रीट करेंगे। एक बेहोश व्यक्ति है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे उनका, ये सब आपको लिखने हैं। नेक्स्ट है blunt injury to the abdomen, एक व्यक्ति है जिसके पेट में गहरी चोट है, तो आप उस पेशेंट को आप उससे कैसे हैंडल करेंगे उस पेशेंट को। फुल फॉर्म्स पूछे गए हैं, जैसे आपको टी डी एस है तो टी डी एस जो है वो डॉक्टर्स यूज़ करते हैं वो दवा के टाइम में। टी डी एस का मतलब होता है टर इन डाई, मतलब दिन में तीन बार लेना। उस तरह ये जो लास्ट में है आपका Q I D, Q I D मतलब क्वार्टर इन डाई, दिन में चार बार लेना। ओके, तो फ्रेंड्स fundamental of nursing में इसी तरह के आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए। सो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए thanks for watching and keep study.